तो आज अगेन यही दिन देखने में आ रहा है कि फ्लाट नोड मार्केट के अंदर विटनिस किया गया है लेकिन ज्यादा एक अच्छी बाइंग विटनिस नहीं किया रही रही रेडी मार्केट में काम देखें तो फोर बिलियर एंद देर अबाउट की वैल्यू देखी जाती है डेली बेसिस पे लेकिन जो एक कॉशिस स्टैंस है या एक रिलक्टनसी है इन्वेस्टर्स की जानब से वो कही न कहीं मार्केट के अंदर मौझूद है कल एक last trading session है और उसके बाद हम कह सकते हैं कि मार्केट के अंदर अगेन next week से bull run expected है मगर फिर भी चीजें जो है वो थोड़ी सी अच्छी हो जाए हमारी जो credit debt swap की payment है वहाँ से थुड़ा सा leniency मिल जाए तो तमाम चीजे या वो हम जब pay कर देंगे तो उसके बाद जो है वो चीजे बहतर हो जाएंगी first segment देखते है Let's have a look on daily highlights आज के market की performance देखते हैं open हुई market 42,300, 48.63 के level पर higher side to market के 42,658.39 good sign के higher side to market ने 42,500 psychological barrier से above जो है वो intraday high punch किया, lower was 42,300, 48.63 same as the opening and finally closure 42,393.52 completely flat but positive 44.89 का इसाफा Turnover में currently 161.77 million shares टेट के गाए काल के मुकाबल में gains है 41.58 million shares and value is good 4.68 billion rupees nextly volume liters में all script being in green 30 WTRS इसको डीट करें है 0.05 के जाफे के साथ 1.41 पर closure 15.34 malicious traded has call second is call पर 0.16 का gain 7.82 पर closure 12.13 malicious trade के गाए and lastly GCIL 0.21 का gain देखा गया 17.81 पर closure रहा 7.82 का का रुबार रहा ये गनी केमिकल्स काफी एरसे बाद line light में दिखाई दिए और साथ-साथ ये कि penny stocks में आज का मतवा दिखाई दे रहा है next segment की तब चलते है Topic of the Day में आज हम बात करेंगे economy और खासकर Pakistan Stock Exchange की जो positions हैं उसको unwrap करेंगे साथ-साथ industrialization पाकिस्तान की जरूरत अहम जरूरत इसको भी focus करने की जो है वो आज need है macros की growth कितनी हो रही है आज हम discuss करेंगे we have in the topics import versus exports अब क्या gap दिखाई दे रहा है जब import curve की गई है और साथ-साथ privatization को जैसे issues है जो privatization की के रास्ते में hurdle create करते हैं तो उसको कितना ज़्यादा focus करने की address करने की जोट है आज discuss करेंगे we have very exclusive panel खुशामदीद कहते हैं हमारे साथ मौजूद है साहियत खालिद पात्मी साब आप senior analyst है expert भी है assalamualaikum sir welcome to the show और हमारे साथ मौजूद है सल्मान नक्वी साब आप economist भी है और educationist भी assalamualaikum welcome to the show प्रोग्राम का पकाइदा आगास करते है फात्मी साब आप से क्या position दिखाई दे रही है sir economic point of view से Pakistan stock exchange की performance तो एक dull behavior देखा जा रहा है कर पाई एक हाकिकत है और as compared to हमारे नेवल्स बंगला देश इंडिया अगर आप देखें तो हमारे हाँ investor बहुत कम है retail में तक्रीबन ना होने के बराबर है कहते तो हैं के 2,20,000 हैं लेकिन हैं नहीं active members मुश्किल से 5,6,8,10,000 हो जाएंगे आपके हाँ investment जाएर है जो बाहर की मौजूद और जो लोकल मौजूद और उसकी बुन्याद पर आप तक्रीबन बावन बिलियन डॉलर पर सर्माई कारी पर काम करते हैं लेकिन इसको यहां तक मैं समझता हूँ हमारे पास साथ एक नौमिस साह बैठे हैं जब बहुत डेप्ट में जाएंगी तो बहुत सारी बातें निकलाएंगी कि ऐसा क्यों है देखे थ्री पॉइंट फाइव मिलियन जो है रिटेलर हैं बंगलादेश में हमारे पास दो और दो लाक भी नहीं है तो उसके लिए क्या किया सकता है वो तो वही लोग बता सकते हैं जो उसके करता धरता है इसके बारे में खबरे भी आती सारी चीज़ें लेकिन ये के दुनिया में दूसरे ममालिक में जो डेवलप कंट्रिया उसमें स्टॉक एक्शेंज का रोल बहुत बड़ा होता है उसकी बुनियाद पे आप जो मेजरमेंट है और जो ग्रैफ उसको चेक करते रहते हैं कि वहां का या जैसे आप समय सिंगापूर है या नहीं और का या जो भी दूसरी जगे हैं हमारे हाँ ऐसा नहीं अब आपका जो दूसरा सवाले के है एकानमी के हवाले के तो ये इसमें तो नहीं अब एकानमी के लिए हमें तो अपने जो ग्राउन है पाकिस्तान का उसी में घूमना होगा जिसमें सनती इंपॉर्टन्ट है अग्रिकल्चर इंपॉर्टन्ट है हमारे मुल्क का दारुमदार 68 फीसद जो है जरात पे है और उस पे सबसे अदा काम करना चाहिए होफुली चाहिना से हम लोग कोशिश कर रहा है कि किया जाए इसी तरह जो सबसे इंपॉर्टन्ट है जिस पर बार बार लोग डिसकस करते हैं मैं यही कह सकता हूं कि अभी तक हम एक्सपॉर्ट को इंपॉर्ट के बराबर भी नहीं लापा है यानि कहां नौ नौ लाक समते करो और कहां पांच अरब दोनों में लंबा गैप है ता गरीबन 35% का गैप है जिसको हम मैच नहीं कर पा रहे हैं और उसकी वज़े शायद यह है कि जो हम मिनुफैक्चरिंग सेक्टर हैं उसमें वो ग्रोथ नहीं जो होनी चाहिए और दूसरी बात यह है कि सल्मान साब पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की परफॉरमेंस आप प्लीज इंट्रोड़क्टरी कॉमेंट दें एक तो थोड़ सा कॉशिस स्टैंस देखा जा रहा है तमाम चीजें बहतर हैं अब सारी चीजें अलाइन हैं उसके बावजूद एक रिलक्टनसी देखी जा और ये काफी यानि के समझने के कम असकम दो तीन महीने से इससला जारी है इसकी बुनियादी वज़ा वजुहात हैं इसमें पॉलिटिकल अंसर्टैनिटी सरे फैरिस्ट है एकनॉमिक मैकर एकनॉमिक्स इंडिकेटर्स का वीक होना है इसके साथ साथ जो है कुछ अच्छी नियूस जो है वो मार्किट में नहीं है बहुत सारी वजुवात हैं हाववर मार्किट इस वक्त तक्रीबन 3.5 की प्राइस अर्निंग रेशो पर ट्रेट कर रही है जो के वर्य अट्रेक्टिव आइटिंग इन दे हिस्ट्री इतने लो लेवल पर कम देखी गई है या शाय है वो पहले अगर दोड़ा सा बात रहें नाइटी एट में जो क्रैशिस है उसमें भी इतनी लो प्राइस अर्निंग रेशो नहीं आई बेज़कुल डिविडेंट यिल्ड हाइस इन रीजिन है कम असकम फाइफ तो सिक्स परसंट है और बहुत से इस वक्त जो है का प्राइमिस इंडिकेटर्स का प्राबलम में आना है जो सब मेरे खाले आज कल काफी डिसकुशन का मौदू है वो ही बुन्यादी वजा है मैं समझता हूँ अब कल वन पॉइंट टू बिलियन डॉलर्स की एक्पेमेंट है और ये हो जाएगी कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बिल्ड अप होगा लास्ट फ्राइडे भी मैं इस प्रोग्राम में था थर्जे तो उस वक्त हमारे सामने तीन चार चीजें थी एक तो रोल ओवर वीक का लास्डे था फ्राइडे आर्मी चीफ की तकरूरी थी एक कुछ जो है पॉलिटिकल फरंट पे कुछ एक्टिविट हो सकता है हो रहा है और साथ-साथ जो है वो स्टॉक मार्केट के लिए भी अदरवाइस यह जो वीक है यह मार्केट के लिए बहतरीन होता और उसकी वज़ा अट्रेक्टिव लेविल्स एक्स्ट्रीमली ओवर सोल्ड बहुत सारी ऐसी डिवलेपमेंट्स जो आगे होना है जिसके लिए हकोमत ने कमेंट्मेंट किया है पैमेंट्स इस्टॉलमेंट्स की पैमेंट्स आइमेफ से बाचीत का शुरू होना बाइलेटरल और मल्टी लेटरल एग्रिमेंट्स के बारे में पॉजिटिविटी थी जो पिसले वीक में आई थी तो मार्केट अच्छी हो सक हैं CEO NBP Furns उनको खुशामदीद कहते हैं असलाम अलेकूम सर वेलकूम तो दिखाई दे रहा है क्या समझते आप जी बिल्कुर सही है बिशिकली बिशिकली इंटरसेट भोड़ते हैं तो बिसकली स्कांथम्हकिकली चॉपलेटि एक ट्बि ठकीरल गेर आपका ता फीर रेटल थी तो फिर वो स्कांथम्हकित कर रिस्क नहीं लेहा है और दूसरा इंटरसेट बढ़ने से जो cost of borrowing है, corporate के लिए, companies के लिए वो भी बढ़ जाती है. Having said that, basically, जो इंटरसेट बढ़े हैं, उसकी जो जो ज़ी वजा है कि inflation हमारी कम नहीं हो रही. Last month 26% थी, अभी भी 22-23% का नंबर आया है. और generally, basically, जो एक I.M.F. का होता है कि inflation higher to interest rates को भी high होना चाहिए. तो मेरे चाहिए उस context में interest rates थोड़े बढ़ाएगे हैं. Hopefully, आगे जाते हैं, जब inflation फोड़ी कम होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि बेस अब अगर अगर फुर्दर टेक्स नहीं लगे या फुर्दर बिजली गयास पर टॉल नहीं बढ़ा. तो फिर आज़ आज़ आज़ा इंफ्रेशन नीची आने लग जाएगी इस महीं में भी. चाहिए पिछले महीने के मकाबले में 2-3% काम हुई है. 26 से मेरा ख्याल है 23 के करीब आई है. तो जब इंफ्रेशन फोड़ी काम होजेगी तो फिर स्केट बैंक के लिए भी एक उप्रिटिन्टी निकलेगी कि वो अप्र टू डिकेड्स ये इंट्रेस्ट इतना देखा गया है तकरीवन 20 साल बाद. आप समझते हैं कि हायर इंट्रेस्ट रेट पे ग्रोथ होना काफी डिफिकल्ट हो जाता है. बिजनिस इस फ्लरिश नहीं करते हैं. अभी भी यही देखा जा रहा है. बिजनिस कम्यूनिटी शिकायत करते हुए दिखाई देती है. आने वाले दिनों में क्या एक्सपेक्टेशन है? इंट्रेस्ट रेट कहां जाएगा? और साथ-साथ अगर थोड़ा सा बात करें, ग्रोथ की, मैक्रोस के ग्रोथ की, तो वो कहां देख रहे हैं? यह उपकोर्स यप इंट्रेस्ट हाई होते हैं, और उसकी वाजाते फिर हमें टेक्सी बहाना पढ़ रहा है, विजली गास ट्रॉल भी बढ़ाना पढ़ रहा है, और इस एंवार्मेंट में भी इंट्रेस्ट बढ़ते हैं, तो जो मैक्रो चीजे हैं, वो थी करनी पढ़ेंगी, गर्मेंट को अपने सच्छे काम करने पढ़ेंगे, प्राइज़ेशन की जरब धिहान देना पढ़ेंगा, तो इस एंट्रेस्ट करनी पढ़ेंगी, यह चीजे होंगी तो फिर ग्रैजुली, विल फी के इंट्रेस्ट की नीची आजाएंगे, इस एंट्रेस्ट को थोड़ा काम कर भी लिए गर्मेंट और फर्दर काम भी करना पढ़ेंगे. इंवेस्टर्स को क्या अड्वाइस करेंगे, वो जो फिक्स डेपॉजिट की तरफ जा रहे हैं, अगर इंट्रेस्ट रेट का ट्रेंड जो है, तो फिर वो जो फिक्स डेपॉजिट की तरफ चले गए, उनके तो सेंटिमेंट हो जाएंगे, उनको तो एक जहन में जो एक होगा कि काफी हद तक अच्छा मुनाफ़ा मिलेगा, वो तो नहीं होगा, तो आप उनको क्या अड्वाइस करेंगे, क्योंके बड़ी इत्रैक्टिव वैलिएशन पर है, जी बहुत अट्रैक्टिव वैलिएशन पर है, जब यहां से थोड़ा इंफलेशन इंट्रेट गिरेंगे, तो फिर इंचाला एक अच्छी इंप्रूप्रमेंट आ सकती है, तो अगर कोई किसी काला ताइम होराइजन थोड़ा लॉंग है, 6 मीने साल का है, यह पांज यह दूश्य जादा का है, तो इसको सूट करता है कि वो कुछ एक्स्पोरियर स्टॉक मार्केट में रखें। चले जी, वन लास्ट क्वेस्टन वहीट साब, आगे, फॉर्णर्स की क्या एक्सपेक्टेशन है, कौन से फॉर्ण बायर्स हैं, जो जादा देखे जा रहे हैं यहाँ पर पाकिस्तान की मार्केट में? फॉर्ण बायर्स हैं बहुत काम हैं पाकिस्पारियर स्टॉक में, और अब वो फॉरेंट चलिंग का प्रेशर नहीं है तो अगर यहां पर डिमेस्टिक बाइंग आई मार्केट में और मार्केट रूप जाएगी पहले यह उता है कि जब डिमेस्टिक बायर्स स्टॉप मार्केट में आते भी थे तो फॉर्नर्स अपना माल बेश्टे थे ते और इसको एजसे स्टॉप मार्केट उपर नहीं जाती थी तो अब यह एक अच्छी चीज है कि फॉर्न पॉर्नर्स के पास ज्यादा माल नहीं है और अगर डिमेस्टिक इंट्रस थाया मार्केट में इससे मार्केट के उपर जाने के चांकिस नहीं है इतने अट्रक्टिव प्राइस कितनी जिरी है और हमारी पीछे रेटिंग भी गिरी है तो जब तक भी दोन पुट आवर वान हाउस इन ओर तब तक फॉर्न फॉर्नर्स के आने की चांस की स्काम है वेल तेंक्यू सो मच अमजड वही साब मारे साथ मौज़ूथ है काफिज जेल अनालिस सल्मान साब भी मौज़ूथ है फात्मी साब भी तो फात्मी साब एकॉनमिक नंबर्स की बात करें मैक्रोस पे तवज़ु देना होगी और ग्रोथ की मामलात थोड़े से इंटरस्ट कंट्रोल करने के लिए यह उन्होंने जाहरे एक परसन बढ़ाया लेकिन दूसरी तरफ इसका जो नुकसान है वह जैसा कि आप खुद भी कह रहे हैं कि इसके नुकसानाथ में सबसे एहमी है कि इन्वेस्मेंट कम हो जाएगी गिर जाहरे अच्छा बैंक से लोन्स मिलना कम हो जाएंगे चीजे कम हो जाएंगी तो जब कम हो जाएंगी तो बिजनस में भी काफी बिजनस पैसर पड़ेगा इसका बिजनस नीचे चला जाएगा लेकिन ये मैं आप से कह सकता हूँ जो जो एकनॉमिस्ट है बड़े वो ज्यादा इस पर नज़र डाल सकते हैं कि बिलक इससे हम कोई फाइदा उठा सकेंगे लेकिन अभी तक जो मैंने देखा अख़बारात में क्रिटिक जो है वो ये कहरें कि इसके नुखसानाद ज्यादा है फाइदे कम है महसूस यह हो रहा है तो लिटर सी की क्या होता है कुछ कहां नहीं आ सकता अभी दोनों तरफ हैं जो इसके सपोर्ट में बात कर रहें वो भी मौजूद जाहरे हो कूमत जो काम कर रही है उसके पास भी कोई नहीं कोई लॉजिक होती होगी कोई सिस्टम होता है और बैंक को इससे फाइदा होगा क्योंकि इसमें लूजर जो है वो ज्यादध तर कन्जूमर हो जाएंगा प्रा verification मागी है जबके नाइन जो meeting थी उनकी वो भी गरवड़ जो October last week of October में होनी वाज थी वो टल गई है अब December आज शुरू हो गई तो मुझे नहीं पता January में हमरा due है 1.2 या 1.1 billion जो मिलने वाला है उस पे भी हम सारी चीजें बेस करें तो हैं तो crisis है तो हम गुजार रहे हैं इसमें कोई शुखाने सल्मान साब एक और मजीद ये जो फात्मी साब ने बात किया IMF के point of view से virtual meetings तो start हो गई है गालबन और यहां पर ये भी कहा जा रहा है कि finance minister सागडर साब ये बहुत कोशश है कर रहे हैं कि कोई ऐसी चीजें ना हो क्योंकि जब हमें रश्या से oil लेने पर sanctions थी तो उस वक्त वहां से भी चीजें काफी बहतर हो गई है क्योंकि जो हमारे लिए हमारे मुल्क के लिए बहतर होगा वो government फैसला करेगी इससे पहले भी काफी different और काफी difficult initiatives लिए गए अभी भी further लिए जा रहे हैं क्या समझते हैं आप ये चीजों को manage कैसे किया जाएगा क्या indicators कह रहे हैं war footing mode पे steps लेने की ज़ुरत है 40 और immediately और एक मिसा के economy जो है इसे sign करने की ज़ुरत है 40 steps की जूरत है इसमें कोई delay करने की गुझाईश कम है पॉलिटिकल uncertainty कम की जाए उसके साथ साथ जो है ऐसे policy policy measures लिए जाए अब import को रोकना मसनुई तरीके से ये भी जादा देर तक हो नी सकता है हावर इस government की बड़ी efforts हैं कोशिश कर रही है और जहां तक monetary policy का तालुक है ये मेरे खाल है IMF के pressure में आकर की गई वरना इसकी कोई हमारी dynamics ही यह लेदा है अमेरिका में हर business man, हर इनसान bank से loan लेता है, mortgage करता है जबके पाकिस्तान में रिवाज नहीं है insurance का कितना रिवाज है मावर 40% cash pay economy है पाकिस्तान में, cash पे काम होता है और bank में उसकी transactions नहीं आती है लेहाजा अगर जितना interest rate बढ़ा लिया जाए, आपकी spending में कोई कमी नहीं होगी, inflation वैसे ही बढ़ेगा, dollar में भी देखें, interest rate बढ़ाए, कोई कमी नहीं बाकिए नहीं है अच्छी cost put इंडिया की मिसाल ले सकते हैं, जो हमसे केई गुना आगया है, और IT इंडिस्ट्री पे जो है उस वक्षाइवा, billions of dollars की एक्सपोर्ट की हर साल होती है, तो हमारे हाँ, कुछ staff की कमी है, कुछ skills की कमी है, कुछ चीज़ें दी जा रही है, हकूमत की सरतोड कोशिशे पिछले चंद सालों से मौजूद हकूमत की भी, पिछली हकूमत की भी, कि IT सेक्टर में ये तमाम flaws को दूर करा जाए, और यकिनां पाकिस्तान में अच्छा स्कोप मौजूद, अगर हम इन चीज़ों पर कंट्रोल कर लें, तो इसमें काफी growth हो सकती है, राइट, growth हो सकती है, और IT एक बहुत बड़ा सेक्टर है, फात्मी साहब अब IT के ओपर आप भी कॉमेंट कीजिए, कि इस ताइप की growth दिखाई दे लिए, बिल्कु दूर्स कहा, कि IT इस बहुत fastest growing है, और शाय जिनों ने बिल्कु जैसे हालिया मिसाल ये उक्रेन की मौजूद है, कि रशा को इसमें IT में बड़ा डैमेज हो रहा है, क्योंकि जो लोग वहां काम कर रहे हैं, वो इदर उदर पोलैंड और मुक्तलिक मुलकों में भाग रहे हैं, इसी हवाले से दूसरे मुलक के जाहर है, आईटी डेवलप कर रहे हैं, इसी तरह कोविट की वजए से पूरी दुनिया में, आप कुपता है कि एक पूरा नया निजाम आगया, इवन पाकिस्तान में भी देशना दफात्रे में लोग घर से बैठके काम कर रहे हैं, वर्क फॉम हो अगया, इससे पहले कोई कॉइप ने ते यूरप अमेरिका में तो बहुत ज़्यादा हो गया, और ये भी इनोंने साही कहा कि आईटी के लिए जरूरत इस बात की कर रहे हैं, ये भी नहीं के नहीं कर रहे हैं, इसलाबाद में किया है, लाहोर कराची में भी करनाची ये और ज्यादा, क्योंकि आईटी से बिलकुल हकी ये है कि आने वाला कम से कम 10, 15, 20 साल जो नज़र आता है वो ये कि इनी की दु इसमती से शायद जरा देर से जागे इंडिया इस दोरान एक बड़ी अच्छा स्पेस निकाल लिया उसने पूरी दुनिया में और वो तक्रिब नाइटी सिक्स में आ गय थे इसमें जब चुनाए में बिल गेट साथ तश्रीफ लाए थे वहाँ, तो उन्होंने इस वह सिल तो इवन बीज़ बाईस साल में वो सब कुछ कर जाते हैं, लोगों को साथ साथ वरस नसीब नहीं होती है, यानि पिएजडी करके भी निसी, तो इसमें ग्रोथ इतना है कि और यंग्स्टर्स के लिए खास तोर पे, उनका जहन तेज काम करता है, रहाँ खास के प्रोग्र चाहिए होता है, आप अपनी मर्दी से बनवा रहे होते हैं, तो उस हवाले से आपके पास इतनी गुंजाइश और ये मुलक इस लिहाज से भी बहुत खुश किसमत है कि यहाँ नौजवानों की तादाद बनिस्बत हम लोगों के ज्यादा है, तो इसलिए उसको अगर उसम कितना तेस चलता है, तो मैं समझता है भी सब्रिलेंट आइडिया और लेकिन कर रहे हैं, इसमैं ने आप से का पिछल चार सार में डबल किया, और कह रहे हैं कि अनब सACHर साल में से को और जिया है, तो मैं आशली मैं कि उलेघाल की आप तो और हर चीज के अंदर आप टेक्न यह चलें जी गुपतगु जारी है, नेक्स सेग्मेंट की तब चलते हैं Commodities और Forests के latest update आज की मार्केट में देखते चलते हैं क्या रही परफोर्मेंसेज गोल्ड की पर दोला प्राइस Oil WTI per barrel 81.01 dollar, Oil Brentwood per barrel 87.37 dollar Currencies में सबसे पेले, Euro buying रही 247.5, selling was 250 rupees UK pound buying रही 287.1 rupees, selling was 290 rupees US dollar buying रही 229.25, selling was 231.25 Chinese yarn buying रही 31.38, selling was 31.63 Nextly, Saudi Real buying रही 63.3, selling was 63.9 UAE दरहम buying at 65.4, selling was 65.9 Kohitha Dinar buying रही 730.16, selling was 735.16 And lastly, Umani Real buying रही 584.13, selling was 588.63 ये था परेक्स और कमुईटीस का latest update internationally oil price के जो एक trend है, वो downward देखा जा रहा है This is the blessing for Pakistan. पहले ही सर्मान नक्पी साहब और फात्मी साहब जिकर कर चुके हैं, जैसे जैसे commodity price कम होंगी, उतना ही पाकिस्तान के board bill पे जो एक burden है, issues हैं, वो कम होंगे, असानिया होंगी और यही जो पैसे हैं, वो हमारे लिए, हमारे poor strata के लिए काम आएंगे, जो के जरूरी भी है, नीड भी है, फात्मी साहब, वो policies जो के हम जिकर कर रहे थे, starts program, गरीब लोगों के लिए जादा से जादा facilitation, जादा से जादा उनको फाइदा पहुंचे, इस government की ये एक कोशिश रही है, start से, कि कोई ना कोई ऐसा तरीका इक्तियार किया जाए, क्योंके हम subsidy नहीं दे सकते IMF program में, क्या समझते हैं, आप कौन सी policy है, जो आपी जिस पर focus करने की जुरत है, या कौन सी चीज है, जो क्या भी थोड़ी सी होनी चाहिए, देगे, prices तो आप कम नहीं कर सकेंगे, जो हालात हैं आपके, क्योंके आपने खुद ही कह दिया कि IMF की binding बादा है, आप सबसे दूनियात पे आप कहां सारा, जब तक आप alternate चीजे जैसे आपने आजी even screen की बात की और दूसरे, जब तक आप parallel कोई नजाम नहीं लाएंगे, जहां आपकी खपत कम तो नहीं होगी, लेकिन control over होगी, जैसे oil है या gas है उसकी, उस वक्त तक आप कैसे चीजे सस्ती करेंगे, जब तक self-sufficiency नहीं होगी, हमारे पास ये agriculture में आज़े जैसे आपने जिकर किया, तो इसलिए सवाए जो मैं समझता हूँ के बेहतरीन हल यह है कि small loan से cottage industry कितर जाए जाए जाए, small industry is the only solution, बजाए heavy industry और बड़ी industry, जिसकी machinery, अब इसे चोड़ दी है, 90% आप बाहर से इंपो करते हैं, जब कि मैं पहले भी कई बार कर चुका हूँ कि पाकिस्तान में capability भी है, जहानत भी है, और ताकत भी है, कि हम चाहें तो छोटी मिशीने पाकिस्तान में बनाए जब चाहिना बना सकता हम भी बनाते हैं, एक आम सी लेट मिशीने, printing मिशीने या कोई और दूसरी पालिसी बनाए जाए या दस साल की पालिसी बनाए जाए जिसमें ये तैय कर दिया जाए कि कोई भी मिशीन बाहर से नहीं आएगी बलके हम लोकल बनाएंगें, यह आप अंदाजा किजे कि आम सी बिलकुल जो बीस जार, तीस जार, पचास जार और पांच लाग की printing मिशीन पर बेस करती, अलड़ी स्टील मिल तो तबाई हो गया, लेकिन स्टील से जो बाई प्रोड़क्स हैं, वो भी हम नहीं बना पा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास छोटी इंडस्ट्री नहीं है, मैं शायद कल पर, नहीं, पिछले एक महीने पहले पाड़ा था, कि रेलवे के जो स्प्रिंग है, वो भी हम नहीं बना पा रहे हैं, हाला कि RV वाले कोशिश कर रहे हैं, खुद अपनी इसमें बनाने की, यानि जिस पे वेट पे चलता है, इंजन, वो भी ये टेंडर मागा है इनोंने, लेकिन टेंडर सब बाहर से आए हैं, तो ये जो आप का है, जिस तरह आप आई की कि आपने अभी जिकर किया, इसी तरह आपको डाइवर्ट करना होगा, और उसके लिए आपको लोगों को ये जो प्रॉपर स्कूल है ना, मैट्रिक और A लेवल और O लेवल और मास्टर लेवल, इस से हटा के लोगों को जापान, चीन, कोरिया, ताइवान के स् सबसे ज्यादा जो दुनिया में इस तो जरूरत है, वो है काम करने की, यानि मजदूर की, मिशीन की, टेकनिकल की, तो वो अच्छा, आपके आँ नहीं रुझान है, क्यों नहीं है ये तुम नहीं जानता, लेकिन नहीं है, तो हमारे हैं जो मिडिल क्लास और लोड मिल्ट क के लोग है, जो गाउं में रते हैं, दिहाद में रते हैं, उनके पास कोई अपर्चिनिटी नहीं, वो आप नहीं फोकस कर पा रहे हैं, क्या वज़ा है, आई रून नहीं कर पा रहे हैं, आपका सारा जो कॉंसेंट्रेशन है, वो शहरों तक नहीं है, इस चीज़ पर फोकस हो या पी आईएगी तो थोड़ी सी हर्डल्स क्रियेट हो जाती हैं जबके इशूस बहुत होते हैं जितनी जल्दी प्राइटाइज हो जाएंगे और तो अच्छा गर्मेंट के पास रेविन्यू आएगा जी बिल्कुल प्राइविटाइजेशन हो या डारेक्ट इन्वेस् इसके पहले कहा हूं और इसके साथ साथ इंटर्नेशनल एंवायरमेंट जो है वो सूट करती हो अब आचकल रिसेशन है दुनिया में तो लोग अपनी अपनी इंडेस्ट्रिया समाने हो कहां जो है दूसरी इंडेस्ट्रियों की तरफ जाएंगे तो एक्सिस्टिंग इंड जो प्रॉटिबल इंडेस्ट्रियों है दियार अंडर ट्रॉबल और उनको अभी उनके फिनैंसिस को मीट आउट करा जा रहा है इसलिए प्राइविटाइजिशन का प्रॉसेस्ट्रो हो सकता है बट इट इस वेरी इंपॉर्टाइजिशन मैं दूसरे सिनेयरों में बता द प्रॉटिबल करें उस जाए उस जाए तादा में प्रॉटिशन करा जा है अच्छे वक्त आने पर अच्छी प्रॉमते में ने कुछ अभी स्टेक्स बेचे जा रहे हैं जो हमने खबरों में सुना है यूए ई को और ट्वेंटी टैन तू टूटिपरसंट इसमें ए एनप स सेक्टर के हैं ओजी डी सी पी पी एल के टेन परसंट परसंट इसमें पी एसो के भी हैं कुछ इस पर बाच चल रही है क्योंकि ये बड़ा अट्रेक्टिव हैं और मौझूदा जो इस वक्त इनके लेवल्स आए में तो उस पर यकीनन भार के लोग इंटरस ले सकते हैं तो पर प्रिविटाइजेशन और साथ-साथ नियू जो कॉर्टेज इंडास्ट्री या एसमे के हवाले से बात करें तो नियू इंडस्ट्री होनी चाहिए ग्रोथ होनी चाहिए जो के इंट्रेस्ट रेट के वाई से थोड़ी सी अभी आभी थोड़ा सा डान्वर्ट करती हुए होगी. इसी नोट पर पर प्रोड़ाम को वाइंड आप करेंगे जाज़त दीजे, अलाहाफिस.